हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम रेलवे ब्रिज और टनल के दूसरे चैप्टर के बारे में डिस्कस करेंगे, जो है रेल पथ सर्वेक्षण। रेल पथ का सर्वे कैसे करेंगे? ठीक है, रेल पथ बिछाने से पहले हम रेल पथ का क्या करते हैं, सर्वे करते हैं। तो कैसे किया जाता है, रेल मार्ग की आवश्यकता क्या है, सबसे पहले ये जानते हैं। किसी क्षेत्र में नई रेल लाइन बिछाने के अनेक कारण होते हैं। यह कारण सामाजिक, व्यावसायिक, राजनीतिक, धार्मिक, सैनिक, औद्योगिक, आर्थिक, पर्यटनिक अथवा अन्य हो सकते हैं। सरकार द्वारा नए रेल मार्गों का निर्माण सदा उत्पादन कार्य समझकर अथवा आय के स्रोत के लिए नहीं किया जाता। फिर भी यह चेष्टा की जाती है कि रेलें आर्थिक दृष्टि से सरकार पर बोझ सिद्ध न हो। यात्री टिकट बिक्री तथा माल भाड़े से प्राप्त धनराशि रेल विभाग की आय के मुख्य स्रोत है। जब कोई नई रेल पटरी डाली जाती है, इसके अगल बगल की 50 से 20 किलोमीटर की आबादी इसका उपयोग करती है और लाभ उठाती है, जो कुछ वर्षों बाद 20 से 25 किलोमीटर के घेरे की जनता भी इस परिवहन का लाभ उठाने लगती है। एक रेल के बारे में बताया गया है, अगर एक रेल की पटरी किसी जगह बिछ जाती है तो 15 से 20 किलोमीटर तुरंत उसका यूज करने लगते हैं, उसके बाद 20 से 25 किलोमीटर कुछ वर्षों बाद उसका यूज करने लगते हैं। अब हम बात जो करेंगे इसमें वो करेंगे रेल पथ का सर्वेक्षण कैसे करते हैं, रेल मार्गों को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं। सबसे पहला जो कारक है वो रेल पथ की गेज, जो रेल मार्ग को प्रभावित करता है। मैदानी क्षेत्रों में बड़ी लाइन गेज उपयोग किया जाता है, पहाड़ी क्षेत्रों में छोटी लाइन गेज या पतली लाइन गेज यूज की जाती है। नियंत्रक बिंदु दूसरा है। तीसरा है स्थलाकृति रेल मार्ग को प्रभावित करते हैं। नंबर चार है बाढ़ भी रेल मार्ग को प्रभावित करती है, ठीक है। नंबर पाँच ज्यामितीय मानक भी। नंबर छः रेलवे स्टेशन भी, रेलवे सड़क क्रॉसिंग भी रेल मार्ग को प्रभावित करते हैं। निर्माण मटेरियल तथा श्रमिक भी रेल मार्ग को प्रभावित करते हैं। राजनीतिक सीमाएँ भी रेल मार्ग को प्रभावित करती हैं, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं पथ संरेख संरेखण, ट्रैक का alignment कैसे करेंगे। पथ का जो रेलवे पथ है उसका alignment कैसे करेंगे, संरेखण मतलब उसको खींचेंगे कैसे, उसके बारे में बताया गया है। जो संरेखण करते समय क्या क्या हमें ध्यान रखना उसके बारे में बताया गया है। लंबाई, बेन, नदी, नाले, भूमि, पुल तथा क्रॉसिंग, मुख्य नगर, वक्र, ढाल, आवांछित क्षेत्र, धार्मिक स्थल, सौंदर्य स्थल, उसके बाद सुरक्षित मार्ग, ये सारी चीज़ें हमें जो है पथ संरक्षण करते समय ध्यान रखना है। ये आपके एग्जाम में पूछा जाएगा कि पथ संरेखण करते समय कौन-कौन सी चीज़ें ध्यान रखनी चाहिए, तो ये इम्पोर्टेंट हो जाएगा आपके लिए। आप इसको अच्छे से वीडियो रोक करके पढ़ लीजिए। अगर कोई चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, उसका मैं वीडियो बना दूंगा, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं पहाड़ी क्षेत्रों में रेल पटरी का संरेखण कैसे किया जाता है। उसके बारे में बताया गया है कि पहाड़ी क्षेत्रों में रेल मार्ग आप कैसे बिछाएंगे, ठीक है। तो पहाड़ी रेल पथ पर पहाड़ियों को नागने तथा तल प्राप्त करने के लिए निम्न संरेखण अपनाए जाते हैं। चार प्रकार के संरेखण पहाड़ी क्षेत्रों में अपनाए जाते हैं। सबसे पहला है टेढ़ा मेढ़ा संरेखण, जिग जैग alignment. दूसरा है सेतु सर्पिल संरेखण, जिसे ब्रिज सर्पिल alignment कहते हैं। तीसरा है सुरंग सर्पिल संरेखण, जिसे टनल स्पाइरल alignment कहते हैं। चौथा है स्विच बैंक संरेखण, ठीक है। ये चार संरेखण हैं। इन चारों संरेखण के चित्र आपको दिखाए गए हैं, इनको अच्छे से देख के और ऊपर पढ़कर अच्छे से इनको समझ लीजिए, ठीक है। ये पहाड़ी क्षेत्रों में रेल पटरी बिछाने की स्टार्टिंग प्रक्रिया है। अब हम बात करते हैं रेल मार्ग का सर्वेक्षण कैसे करते हैं, ठीक है। यातायात सर्वेक्षण कैसे करते हैं, रेल पथ सर्वेक्षण कैसे करते हैं। यातायात सर्वेक्षण क्या होता है इसके बारे में बताया गया, इसको अच्छे से देखकर रीड कर लीजिए, ठीक है। थ्योरेटिकल चीज़ें हैं बिल्कुल, ठीक। ये चित्र भी दिया गया है इसमें। रेल पथ का सर्वेक्षण कैसे करते हैं उसके बारे में बताया गया है। इसमें तीन स्टेप होते हैं रेल पथ का सर्वेक्षण करने के लिए, ठीक है। पहला आवीक्षण सर्वेक्षण करना, दूसरा प्रारंभिक सर्वेक्षण करना, तीसरा विस्तृत सर्वेक्षण करना। आवीक्षण के बारे में बताया गया है। सबसे पहले हम जाके साइड पर देखते हैं, ठीक है, उसको जो मेन मेन चीज़ें हैं उसको लिखते हैं, लेबल वगैरह लेते हैं, कंपास वगैरह यूज करते हैं, ठीक है। प्रारंभिक अवस्थापन करते हैं सर्वेक्षण में, ये सारी चीज़ें देख लीजिए, इसको अच्छे से पढ़ लीजिए, ठीक। उसके बाद ये विस्तृत तथा अंतिम सर्वेक्षण के बारे में बताया गया है, इसको देख के अच्छे से रीड कर लीजिए, ठीक है। इसमें क्या क्या करते हैं विस्तृत सर्वेक्षण में, ठीक है। आरेखण तथा परियोजना आख्या क्या है, रिपोर्ट बनाते हैं, ठीक है। सर्वेक्षण करने के बाद हम रिपोर्ट बनाते हैं, उसके बाद ही हम जो है कोई चीज़, चाहे रेलवे हुई, चाहे ब्रिज हुई, चाहे टनल हुई, उसको क्या करते हैं, पक्का करते हैं।
इस प्रकार तीन तीन स्टेप में हम सर्वेक्षण करते हैं, किसी भी, चाहे रेलवे हो, चाहे ब्रिज हो, चाहे टनल हो। तो पहले में क्या करते हैं, आवीक्षण करते हैं, दूसरे में प्रारंभिक सर्वेक्षण, तीसरे में विस्तृत सर्वेक्षण करते हैं। इस प्रकार आपका दूसरा चैप्टर सर्वेक्षण, रेलवे सर्वेक्षण एंड हो जाता है, ठीक है। रेल पथ का सर्वेक्षण आपका एंड हो गया। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे तीसरे चैप्टर के बारे में, जो है रेल पटरी सामग्री, ठीक है। rail track मटेरियल कौन कौन से होते हैं, जो रेल पटरी होती है उसमें कौन कौन सी सामग्री कैसे कैसे यूज होती है, तीसरे चैप्टर में हम उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। तब तक इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए। जय हिंद, जय भारत।